नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भैया Omicron वायरस को लेके इंडिया में। जी हां, नई गाइडलाइन शुरू कर दी गई है। अलग अलग स्टेटों में राज्य सरकारें भी अपने स्तर पे अलग अलग नियम बनाने जा रही हैं और केंद्र सरकार ने भी आपको पता लागू कर दी है, जो एक दिसंबर से शुरू हो गई है। जी हाँ, अब देखिए यहाँ पे दो बातें आ जाती है। एक Omicron प्रभावित जो कंट्री हैं उनका अलग नियम है, बाकी जो नॉर्मल कंट्री हैं जैसे गल्फ देश हैं उनका अलग प्रोसेस रहेगा। अभी तक की ये अपडेट है। अब हो सकता है आप ये वीडियो देख रहे हैं तब बोलेंगे नीचे ये नहीं है वो नहीं है। भैया हर रोज़ नए अपडेट आएंगे, तो आप ये समझना कि ये अपडेट जब तक अगला अपडेट नहीं है तब तक मान्य है। जैसे ही अगला अपडेट आएगा तो ये अपडेट जो है अभी का ये ऑटोमेटिक हट जाएगा। जी हाँ, तो आज हम डिटेल से बात करेंगे भाई इंडिया में नई गाइडलाइन जारी की क्या की गई है एयरपोर्ट से रिलेटेड। अगर आप विदेश से इंडिया आ रहे हैं तो आपको किन चीज़ों का पालन करना पड़ेगा और आपके किन चीज़ों की सावधानी बरतनी पड़ेगी, पहले से क्या आपको करना पड़ेगा जिससे आपको एयरपोर्ट पे दिक्कत ना आए और सीधे आप घर पहुंच सके। जी हाँ, डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक शेयर करिए, चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो करके रखें ताकि हर रोज आपको विदेश से रिलेटेड नई नई अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। Omicron omicron जी हाँ, एक भयंकर वायरस है जो संक्रमित बहुत ज्यादा जल्दी से फैल रहा है ये। जी हाँ, यानी जो डेल्टा वेरिएंट था इससे पहले वाला वो उससे छह गुना ज्यादा इसकी स्पीड है। ये समझ लो कि वो एक आदमी बीस को अगर संक्रमित करता तो ये देख लो छह गुना ज्यादा कर रहा है, ये आप समझ सकते हैं। रेट इसका प्रतिशत है वो छह गुना ज्यादा है। हालांकि तीस देशों में इसकी पुष्टि हो चुकी है। आप समझ सकते हैं साथियों, आज से लगभग चार से पांच दिन पहले नौ देशों में था, नौ देशों से सीधा तीस देशों में पहुंच गया है और अभी तीन सौ छिहत्तर करीब इसके मरीज अभी तक पाए गए हैं। जी हाँ, इंडियन सरकार ने आपको पता होगा पंद्रह दिसंबर से घोषणा कर दी थी कि भाई इंडिया की सौ प्रतिशत फ्लाइटें ओपन हैं, पूरी पाबंदी हटा ली जाएगी पंद्रह दिसंबर से। लेकिन ये जो Omicron जो वायरस है आपको सबको पता है दो हज़ार बाईस भी ये खराब करने वाला है, नो डाउट। जी तो भैया इंडियन सरकार ने भी साफ बोल दिया है कि पंद्रह दिसंबर से फ्लाइटें ओपन नहीं होंगी। इसकी डेट खिसका के इकतीस दिसंबर कर दी है। पंद्रह बीस दिन में या पूरे दिसंबर में क्या रिजल्ट Omicron का रहता है उसके हिसाब से आगे निर्णय लिया जाएगा। बाकी देख रहे हैं पिछले दो साल से भैया फ्लाइटें आगे आगे एक्सटेंड होती जा रही हैं, आप सबको पता ही है। हालांकि आपको पता होगा Omicron इंडिया में भी आ चुका है, आपको सावधानी रखने की जरूरत पड़ेगी। जी केंद्र सरकार ने जो गाइडलाइन जारी की है, आपको एयर सुविधा ऐप पोर्टल है, सिस्टम वही है पहले वाला, बीच में न्यूज पड़ गया था, कोरोना खत्म हो गया था, इस तरह से थोड़ा सा न्यूज उसको डाल दिया गया था, लोग आ जा रहे थे। लेकिन अभी बता दूं जो एयर सुविधा पोर्टल है उस पर आपको गाइडलाइन है वो सब जारी करनी पड़ेगी। एक तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरना पड़ेगा। जी हाँ, R T P C R बहत्तर घंटे की रिपोर्ट आपको साथ में अपलोड अपलोड करनी पड़ेगी।
और डिक्लेरेशन फॉर्म में ये ये आपको अपना एक प्रमाण देना होगा कि ये जो R T P C R है, जब जो भी मेरे पास डॉक्यूमेंट है ओरिजिनल है, इसकी अगर ये फेक होते हैं तो इसकी जिम्मेदारी मेरी रहेगी। जी हाँ, आरोग्य सेतु ऐप आपको डाउनलोड आपके मोबाइल में करना पड़ेगा और ये प्रोसेस जो एयरलाइंस है उनको भी फॉलो करके और उनको करवाना भी पड़ेगा अपने यात्रियों से जो यात्रियों को लेके इंडिया आ रही है। खास तौर से दक्षिणी अफ्रीका की कंट्रियों की बात करें या फिर जिन देशों में ये वायरस पाया गया है उन देशों से अगर आप इंडिया में आते हैं तो जी हाँ, अब खास तौर से गल्फ देशों में जैसे Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait वाले लोग अगर अभी आप आ रहे हैं तो बता दूं जिन देशों में ये वायरस अभी नहीं पाया गया है उन देशों के लोग आ सकते हैं। उनमें भी दो प्रतिशत लोगों का एयरपोर्ट पे रैंडमली, जी हाँ रैंडमली आपका टेस्ट लिया जा सकता है। उसमें पता लगाया जाएगा सरकार की तरफ से, अथॉरिटी की तरफ से कि कहीं इनमें तो ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है। जी हाँ, एट रिस्क कंट्री से आ रहे हैं। एट रिस्क कंट्री मतलब लगभग पूरी कंट्री, यूरोप देशों के जितने भी हैं, दक्षिणी अफ्रीका के देश हैं, सिंगापुर वगैरह, इन देशों से अगर लोग इंडिया आते हैं तो उनको साथ में R T P C R उनका एयरपोर्ट के ऊपर ही किया जाएगा दोबारा से, और वो चार्ज भी उनको देना पड़ेगा। जी हाँ, खुद के खर्चे से उनका R T P C R report उनको लेनी पड़ेगी एयरपोर्ट पे। उसके बाद में उसकी रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद उनको बाहर जाने दिया जाएगा। आठवें दिन फिर उनका एक रिपोर्ट, सात सात दिन क्वारंटाइन उनको रहना पड़ेगा। सात दिन के बाद आठवें दिन फिर उनका एक रिपोर्ट लिया जाएगा, टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद अगर वो निगेटिव आती हैं तो आप वो अपना फिर वहां से अपना काम कर सकते हैं। बिना जोखिम वाले देश जिसमें अभी Omicron का प्रभाव नहीं है, जिसमें गल्फ देश आ रहे हैं, आपको सबको पता ही है, वहां के अगर आप लोग आते हैं तो भैया आपको अभी तक ऐसी कोई गाइडलाइन आज की डेट तक नहीं है। हाँ, उसमें दो प्रतिशत लोगों का, किसी भी एक प्लेन में दो सौ लोग आ रहे हैं, उसमें चार पांच जितने भी दो प्रतिशत लोग निकाले जाएंगे उनमें से उनका R T P C R लिया जाएगा। जी हाँ, उनको बस इतना ही है, चौदह दिन सेल्फ उनको अपना खुद का ध्यान रखना, अपने घर में होम क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, जो आज से पहले सिस्टम से आ रहा था। पाँच साल के बच्चों को कोरोना जांच में छूट दी गई है। पाँच साल से ऊपर अगर बच्चे होते हैं तो उनका भी R T P C R किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं राज्य सरकारों के बारे में। महाराष्ट्र सरकार, कर्नाटक सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, इनमें अगर आप एयरपोर्ट पे जाते हो तो ये सरकारें आपका लागू कर दिया, R T P C R test आपका किया जाएगा एयरपोर्ट के ऊपर। जी हाँ, चाहे आप किसी भी देश से आ रहे हैं, वो कुछ राज्य तो ऐसे हैं कि आप मान लीजिए जयपुर से, दिल्ली से अगर आप गोवा या फिर दूसरी कंट्री, दूसरे स्टेट में भी जाते हैं, वहां पर भी आपसे R T P C R मांगा जाएगा। बिना R T P C R आपको जा नहीं निकलने। एक तरीके से ये समझ सकते हैं कि भैया ये खतरा है, और ये खतरा सेम पहले की जो सिचुएशन आई थी सेम वही की वही सिचुएशन आ रही है। अब इंडियन सरकार मुझे नहीं चाह मुझे नहीं पता वो क्या चाहती है, फ्लाइटों को बैन नहीं करती है, जबकि तीस देशों ने फ्लाइटों को बैन कर दिया है, इंडियन सरकार ने अभी तक बैन नहीं किया। जी हाँ, ये एक सोचने का विषय है। कम से कम जिन देशों में ये कोरोना वायरस पाया गया है या दक्षिण अफ्रीका के, एक वीडियो और बनाऊंगा मैं, उसमें देखिए कितने लोग दक्षिण अफ्रीका के जो इंडिया आए हैं सब के सब पॉजिटिव हैं। जी हाँ, उससे रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज की जानकारी इतनी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद।